Lalu Prasad Yadav ने कहा है कि यदि जातीय जनगणना नहीं होता है तो जनगणना का बहिष्कार करेंगे। और लालू प्रसाद यादव के इस बयान पर बिहार में सियासत शुरू है। BJP प्रवक्ता विनोद शर्मा ने कहा कि लालू प्रसाद यादव हमेशा उटपटांग बोलने के लिए ही जाने जाते हैं, दिमाग से भी अस्वस्थ हो चुके हैं और पिछड़े और अति पिछड़े की राजनीति कर केवल परिवार को ही संपोषित किया है। बिहार की जनता उन्हें पहचान चुकी है। वहीं JDU विधायक विनय चौधरी ने भी कहा कि लालू प्रसाद यादव इसी तरह की बातें करते हैं, जबकि मुख्यमंत्री ने पत्र भेजा है और प्रधानमंत्री से मिलने के लिए, तो जब प्रधानमंत्री से बात होगी तो सब कुछ चीज़ें साफ हो जाएगी। तो हम जनगणना का बहिष्कार करेंगे।
देखिए, लालू प्रसाद जी उटपटांग बयानबाजी के जनक रहे हैं और निश्चित रूप से बिहार की जनता उनको पूरी तरह समझ चुकी है कि वे जात पात की राजनीति करके सत्ता में आए थे और केवल परिवार के लिए काम किया, अपने परिवार को बढ़ाने के लिए, संपत्ति अर्जित करने के लिए काम किया। इसलिए बिहार की जनता उनके बहकावे में नहीं आने वाली है। 10 वर्षों पर जनगणना होती है जिससे हमारा वोट का निर्धारण होता है। तो निश्चित रूप से बिहार की जनता इन बातों पर ध्यान नहीं देगी, क्योंकि वे अस्वस्थ भी हैं और मानसिक रूप से भी अस्वस्थ हो चुके हैं लालू प्रसाद जी। इसलिए उनकी बातों को बिहार की जनता अब तवज्जो देने वाली नहीं है। वो बहुत ज़्यादा अगड़े पिछड़े की लड़ाई करके सत्ता का फायदा उठाया और केवल अपने परिवार को ही संपोषित करने का काम किया। तो अब उनके बातों का बहुत ज़्यादा असर बिहार में नहीं होने वाला है।
क्या दिल्ली
हुए बाज हैं, उसके अतिरिक्त और कुछ है क्या? उसके लिए वातावरण बनाने की जरूरत है। प्रधानमंत्री जी से मिलने की बात हुई है, तो जब प्रधानमंत्री जी से मिलने के बाद नहीं ना कोई आप निर्णय लीजिएगा और कुछ किसी कोई बात कीजिएगा। अभी क्यों हड़बड़ा गए हैं इतना? ये इनको नौटंकी करने से अतिरिक्त कोई काम मतलब नहीं है। नौटंकी करते हैं, अभी भी नहीं समझते हैं कि जनता सब समझ चुकी है, जनता जान चुकी है कि उनका क्या नौटंकी है, क्यों तब पर भी नहीं समझने के लिए तैयार हैं। प्रधानमंत्री जी से मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में मिलने की बात है, प्रधानमंत्री जी से मिलना हो जाएगा,
लेकिन कोई जवाब अभी तक नहीं आया।
वो आ जाएगा ना। वो तो मान लीजिए प्रधानमंत्री जी की बात है, बहुत सारी बात होती है।
अच्छा, एक जातीय जनगणना को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 4 अगस्त को ही पत्र लिखा था, लेकिन अभी तक प्रधानमंत्री की तरफ से किसी तरह का बुलावा नहीं आया है। ऐसे में आरजेडी इसे बड़ा मुद्दा बनाना चाह रहा है और दिल्ली से ही लालू प्रसाद यादव इस मुद्दे को भुनाने की कोशिश में लगे हैं। अविनाश, ETV Bharat, Patna.